कि यह जो अभी बताया है नरेंज उनके भाई ने और भाई के साथ जो लगाता धरने पर बैठे हैं सहो कर रहे हैं उन्होंने जो इस परिबार पर बीता है गुजरी है बाते हैं वो सब आपके सामने इससे भी ज़्यादा अगर उनके परिबार उससे आप मिलें तो आपको खुद दुख होगा कि सीमा तक अन्याय कर रहा है जो उनके सीमा के अंदर है जो सीमा के अंदर कर सकते हैं और सीमा से बाहर जाकर भी कितना इनके उपर अन्याय हुआ कि आप कलपना नहीं कर सकते हैं और पूरे उत्तव रेस में बहेका माहौल बनाने का काम अगर कोई कर रहा है तो भाते जन्ता पार्टी और वो पुलिस के माद्यम से कर रहा हैं लगाता है जो घटनाओं की सुचनाएं हैं घटनाएं बहुत हो रही हैं और सरकार ये दावा करती थी ये इनकाउंटर वाली सरकार इनकाउंटर वाली सरकार ये दावा करती हैं कि इससे उत्तव देश का कानून वबस्ता बहतर होगा केवल हम सवाल नहीं उठा रहें अटकाउंटर को समाजवादी पार्टी विपक्ष की भूमिका में है केवल समाजवादी पार्टी सवाल नहीं उठा रहे जितने भी विपक्षी दल है कई मौकों पर इस बात को कहते आये हैं कि पुलिस के माद्यम से फर्जी इंकाउंटर हो रहे हैं अब तो तमाम संस्थाओं की रिपोर्ट भी आ गई है कुछ रिपोर्ट है पेश हुई है कई पत्कार साथियों ने अपनी रिपोर्ट में लिखा है कई स्टोरीज आई है अखवारों में आई है कि उत्वदेश सरकार उत्वदेश की पुलिस के इंकाउंटर कर रही है पहले तो ये सूचना मिलती थी कि इंकाउंटर हो गया और उस पर इनाम इतना था अगर आपको याद हो पिछली प्रेट कॉंसर्ट में ने यही कहा था कि सरकार को कम से कम जिन लोगों पर इनाम घोसित है उसकी सूची बहार लानी चाहिए जिन अपरादियों पर इनाम घोसित है वो सूची जनता जाने वो बहार आनी चाहिए वरना होता यह है कि इंकाउंटर कर दिया उसके बाद इनाम घोसित कर दिया उसका ये तो एक नरेंद की घटना है जिस तरीके से उत्विजन किया न्याय किया और इतना न्याय किया उसकी जान शली गई क्या उन्णाओं में ये नहीं हुआ था उन्णाओंवाली भी घटना यही थी कि पुलेश, प्रसासन और सरकार पूरी मदद कर गई थी और इतना उस्पीडन हुआ इतना न्याय हुआ इतनी मार पीट की गई तो इसके पिता की जान शली गई बारवंकी की घटना जो बेटी जो बेहन या न्याय मांगने आई ती उसकी भी जान शली गई और उत्तप देश को कभी इतनी नोटिस नहीं मिली होंगी हिमिन राइट कमिशन की तरफ से जितनी इस सरकार को लगातार मिल नहीं है क्योंकि सरकार ये मानती है कि इनकाउंटर से कानुवस्था बहतर होगी जब सरकार खुलेयां सदन में कहें उनके मंत्री कहें विधाय कहें अगर पुलिस के हाक में आ जाएंगी चीज़ें और पुलिस का न्याय होने लगेगा तो उसको कोई नहीं रोख सकता इसलिए हम आप से अपील भी कर रहे हैं और एक घटना जो हुई है जो इस परिवार पे गुज़िए वो मैं आपको बताना चाहता हूँ ये सरकार की जिम्यदारी है न्याय मिले सरकार की जिम्यदारी है परसासन की जिम्यदारी है मदद करें जब ये परिवार मुझे दिल्ली में मिला नरेंद गूजर इनके परिवार के सदश जब मुझे दिल्ली में मिले मैंने कहा तुम मुझे मिलना तो चाहते हो और वही हुआ जब उन्हें पता लगा कि ये लखनू जा रहे हैं तो लखनू ना पहुंच जाएं इसके लिए रोकने का काम भी परसासन ने किया कहां का लोग तंत्र बचाया बताओ यही लोग तंत्र है क्या हम अगर किसी की सिफारस करना चाहें तो न्याय नहीं मिल सकता लीडर ओपोईशन अगर करे रहे किसी की सिफार उसको भी नयाय नहीं मिलेगा जन पर दिनीदी कहें हैं तो वो नहीं नयाय मिलेगा परसारसन को कुछ भी बताएं नयाय नहीं मिलेगा क्योंकि बीजेपी के लोग टै करते हैं कि किसको नयाय मिलना है किसको नयाय नहीं मिलना है बीजेपी के लोग टै करते हैं पुलिस किस पर नयाय करेगी हम तो सुनते ये थे हम समाजवादियों को तो ये कहा जाता था कि किसी की जान समाजवादी सरकार में चली जाती है तो पचास लाग की मदद करते हैं जा तो धरन क्या धार पाथ हम तो कहते हैं जो मरे हैं उनकी मदद कब करोगे पचास लाग की अगर समाजवादियों ने पचास लाग से मदद की थी तो आप कब करोगे पचास लाकी मदद से बताया मैं मत्रा में जो बेटे की जान चली गी थी एक फर्जी इंकाउंटर गोली बारी में मैंने उसमी में मांग की थी कि उस बच्चे के परिवार को पचास लाकी मदद होनी चीए क्यों सरकार ने पचास लाकी मदद ने की उससे पहले भी लोगों की जान गई मैंने का पचास लाकी मदद करो मैं आज मांग करता हूँ इस नरेंट गूजर जिसमे फर्जी मुकदमा लगा जिसका न्यावत पिरन हुआ जिसकी जान चली गई इसके परिवार की मदद पचास लाग सरकार को करनी चाहिए इसके परिवार के किसी स्थरस को नौखरी मिलनी चाहिए घर और स्विधाएं जो मिल सकती है वो मिलनी चाहिए और भाशा कैसी इन लोगों की? एक विधाई की बताऊं भाशा में दो विधाइकों की बताओं भाशा? इनके निताओं की भाशा बताएं? कहराना चुनाू होने जा रहा है कहरे हैं कि अगर यहां दूसे दल के लोग जीछ जायेंगे तो दिवाली कहां मनेगी पाकिस्तान में मनेगी हम तो कभी नहीं गें पाकिस्तान हमारा तो वीजा भी नहीं है पाकिस्तान का बीजेपी के बताएं चुप चाप खीर खाने कौन गया था पाकिस्तान खीर खाने चले गए खुद खीर खाने जाते हैं आप लोग और चुना होने जा रहा है हिंदू और मुसल्मान मुसलिम मर जाएगा तो 50 लाग समाजवाजी सरकार देगी हम तो कहते हिंदू मर गया अब 50 लाग क्यों नहीं दे रहे हो आप हम आप से जानना चाहते हैं क्योंकि आपने तो हमें बदनाम किया तो वीडियो हमारे पास रात भर मैंने वो वीडियो देखे हैं जिसमें आपके लोगों ने भाशर दिये हैं कि अगर मुसल्मान मरता है तो समाजवाजी सरकार 50 लाग देती है हम आप से पूछना चाहते हैं कि हिंदू मर रहे हैं उनको 50 लाग कब दोगे तुम और मैं कहना चाहता हूँ ये भाशा समाजवादियों की नहीं हो सकती हिंदू मुसल्मान की खाई पैदा करकर कि हम लाग नहीं लेना चाहते हैं हम तो कहना चाहते हैं आप ध्यान अटाना चाहते हो क्योंकि चुनाओं में आपको जवाब देना पड़ेगा खेद में गण्ये गड़े हैं गन्ना अभी भी नहीं काट पाया किसान चीनी मिलों ने नहीं लिया है अभी तक इतना बकाया किसानों का कभी नहीं हुआ होगा जितना बकाया अभी किसानों का है यही तो सरकार कहती थी कि हम आ जाएंगे तो दो हफ़ते के अंदर पूए किसानों का भुक्तान कर देंगे अब हमें सरकार बताएं कि 10,000 करोड जो किसानों का बकाया है चीनी मिलों पर वो भुक्तान कब होगा और किसानों का खितों पर गन्ना खड़ा है वो गन्ह का भॕतान कब मिलेगा, कब गन्ह उन का शाफ होगा फिसों से हमारे अगर समाजवादी लोग गन्हे का सवाल को लेकर जाएंगे तो आप लाटी मारते हूँ गन्हे के सवाल पर नौकरी और जोर्फरार रोज़कार मुद्वार हो महंगाई मुद्धा हो GST में अस्पालोगे वो मुद्धा हो लेकिन ये सरकार जैसी चुनावाया है ध्यान हटाने के लिए मुद्धे ला रही है ध्यान हट जाए असली मुद्धों से इसलिए हम अपनी जंता से अपील करेंगे महां के लोगों से कि समाजवादी पार्टी का स्रयोग भी है और समाजवादी पार्टी एक जिर प्रत्यासी लड़ भी रहे है ये चाहते हैं कि मुद्धा दूसरा हो हम चाहते हैं मुद्धा घंणा हो वो चाहते हैं कि नौजमान भटक जाए बहग जाए हम चाहते हैं नौजमान की नौकरी रोजगार का सवाल हो GST ने जिस तरीके से बरवाद किया है बैपार नोड़ बंदी का असर अभी भी दिखाई दे रहा है ये सवाल हो और वहीं जो सरकार भरजीन काउंटर कर रही है और इनका निशाना अच्छा हो इनकी मेहनत अच्छे करना है यानतों तो जाएं कुटों को पकड़ें क्यों नहीं पकड़ें कुटों को सुटाबर में बताओ ऐसी सरकार जहां पर कुटे बच्चों को मार रहे हो हलांकि प्रयावरण के कानू नलग है अगर मैं कोई बात ऐसी कह दू तो हो सकता है प्रयावरण के लोग हम पर आरोप लगा दें लेकिन सोचो कोई कल्पना कर सकता है आज के देश में जाज विशल इंडिया हो जहां लोग सोशल मीडिया पर समय गुजारते हो जहां पर तरक्य और खुशाली की बात हो बच्चे जान ले ले रहे हों बच्चे बच्चों की जान कुटे ले रहे हो और सरकार ने पकड़ पारी हो पूरी सरकार लगिये पकड़ने के लिए सोचिए उन बच्चों की मदद नहीं करें सरकार उन बच्चों की परिवार के लिए भी समाजवादी पार्टी उन परिवारों को दस लाग रुपई की मदद मांग करती कि सरकार को मदद करने चीज़ दस लाग रुपई से और कैसे उम्मीद करें इंसे गोरतपुर में भी जिन बच्चों की जान गई थी एक मदद नहीं की जिन परिवारों के दो-दो बच्चे चलेगा उनकी भी मदद नहीं किती कौन इंसे उम्मीद करेगा इसलिए कम से कम जागें कम से कम आँख खोलें जो लोग लोग तंदर पर भरुशा करते हैं कम से कम वो लोग आएंगे तब ही जाकर के इनकी सरकार के लोगों के थोड़ा बहुत सनवाई होगी इसलिए हम चाहते हैं नरेंग गुजर और तमाम ऐसे लोग जिनकी जाने गई हैं परजी इनकाउंटर में पचास लाग रुपे से सरकार मदद खरें इलाब ये उत्तप डेस में हत्याएं रुक नहीं रही हैं और लगातार हत्याएं होने की ख़वरें मिल रही हैं आज जहां वकील की हत्या हुई है कल भी अख़वारों में घटना है जो आज छपी है जहां पर बड़े पेमाने पे घटना हुई इलाब आज में लॉकर में चोरी हो गई बेंक की लॉकर चोरी हो गई हत्या होई रही है लॉकर चोरी आपके सारनपुर की बड़ी घटना जहां पर एक दलिक निता की हत्या कर दी ये सरकार कानून ववस्ता पर कोई खाम भी कर रही है कानून वबस्ता कैसे बहतर हो कोई किसी तरह का सरकार की तरफ से अधिकारियों के सारा है ही नहीं उनको केवल ये है कि विपक्षी लोग बोल ना पाएं विपक्षी लोग उनकी कोई कमी बता ना पाएं बस उनके पीछे लगे रहो ये कानून ववस्ता को बेहतर करने के लिए काम करते तो शायद उत अपरेश की कानून ववस्ता बेहतर होती लेकिन जो कानून ववस्ता बेहतर करने के लिए काम भी की गएते उन कामों को भी खतम कर दिया है इनोंने सो नमबर से बहतर कोई विवस्ता नहीं हो सकती मैं आज भी कहता हूँ अच्छे अधिकारियों को मौका मिले सो नमबर जैसी रिस्पॉंस टीम को बहतर करना का काम करें तो ऐसी चीजों में लगावन लगाई जा सकती है लेकिन ये सकार को कानुवस्ता चीज दिनता ही नहीं है क्योंकि उन्हें तो ये कहना है कि अगर समाजवादी लोग आरड़ी लोग जीच जाएंगे तो पाकिस्तान में खुशी मन जाएगी आपने खीर खाई ही वहाँ वो नहीं बताओगे आप मैं लखनो के लिए शाम-अवद बनवारा था और इसलिए बनवारा था कि हज़र गन में इधर बहुत धीर होने लगी थी शाम-वद भी बिग गया कितने रुबह में बिग गया हजारा करोड की चीज़ को कुछ करोडों में बेज दिया नहीं बेचा की नहीं बेचा ही रपाईगी बिग गया की नहीं बिग गया उससे कीमती कोई जगे हो सकती है हम मांग करते हैं कि उसकी सीवियाई जाच हो क्या हमारी मानी जाएगी मैं कहूँ ED से जाचो क्या मेरी मानी जाएगी मैंने कहा जीतेन ज्यादव के वो गोली मार दी वो आज विकलांग बैड पर पड़ा हुआ है मैं CBI मांग कर रहा था क्या CBI हो गई मैं तो धन्यवाद दूँगा हाई कोर्ट के Chief Justice साफ का कि कम से कम उनकी वज़े से ये उन्नाओं में CBI हो गई वरना CBI नहीं होती संस्थाओं पर प्रशन लगने का सवाल खड़ा है और ऐसो आपका हो आपने देख लिया ना उन्नाओं में क्या हुआ था इसलिए ये चुनाओ जो करीब आ रहा है कि जो दोस्ती थोड़ी बहुत होने लगी है इसकी वज़े से भी बहुती चीज़ें हो रही है आप बहतर समझते हैं परेसानी तो हम लोग होगी लेकि याद रखना परेसानी आप पर भी आएगी केवल हमारे परेसानी नहीं है परेसानी आप पर भी आएगी इसलिए क्ष़ क्ष़ कम लोग तंके आप भी हैं एक तंब हैं आप भी आगे आईए आप आप भी मदद करिए नहीं तो पहले हम जाएंगे बाद में आप भी आओगे इसलिए बदकार साथी हो एक-एक करके सवाल पूछो लेकिन ये सवाल जो भी पूछो ध्यान नहीं हटना चाहिए नरेन वाले मामले को लेकर थे एक सवाल एक ही पूछा जा सकता है आप ये ये बताईए वो पार्टी में है ना बस धन्यवाद जब लास 2017 में आप आपने और राहुल जी ने प्रेस कॉंसर्स करी लिए उसक भी सवाल पूछा गया था कि वो अभी आपको चीफ मिनिस्टर देख रहे हैं कि आप उनको प्राइमिनिस्टर के रूप में देखते हैं राहुल जी ने अपका नाटका में अवी को और फूर के दराने साफ कह दिया कि अन मबर थाएंगे तो मैं प्राइमिनिस्टर को लो के रेत और इस मौके का लाब भी उठाना चाहता हूँ तिलंगाना के मुख्यमंती जी को मैं बधाई देना चाहता हूँ कि उन्होंने देश की किसानों के लिए सबसे बहतरीन योजना लागू करने की शुरुआत करने जा रहे हैं मैं समस्ता हूँ आने वाले समय में हर प्रदेश इसी तरह अपने किसानों को सुविधा देने का काम करेगी ये जो स्कीम जिस सरी के से लागू और हलाकि जब मैं गया था तिलंगाना तो इस स्कीम के बारे में भी उन्होंने विस्तार से मुझे बताया था ये किसानों का सवाल प्रदेश सरकारे ही हल कर सकती है आप देखिए कुछ दिन पहले ये आप पैकरो कि आखिर कार कौन किसको गुम्रा कर रहा है इन्वेस्टमेंट मीट हुई थी देश के प्रदान मंतीजी आए उन्होंने कहा कि मलियाबाद का आम दशेरी आम पूरे देश में जाता है उसकी पहचान है उत्तव देश की सरकार ने मलियाबाद में ही बनने वाली आम की मंडी को रोग दिया देश के प्रदान मंतीजी ने ये भी कहा कि कन्नौच का इत्र जिसकी खुश्मू दुनिया में महकती है उत्तव देश की सरकार ने वाँ परफिमरी पार्क और एक परफिम का बहत्री मुजियम मन रहा था वो रोग दिया आलू के बारे में कहा आलू की मंडी रोग दी तो आप क्या उम्मी करोगे सरकार के मैं बढ़ाई देना चाहता हूं तिलंगाना के मुख्मंती जी को जो किसानों को ले करके एक बहुत बहत्री आ रही है योजना और जो बात आप कह रहे हैं ये चुनाव के बात तैह होगा हला कि कॉंग्रेस पार्टी के राष्ट यद्देक्ष के हमारे सम्मन बहुत अच्छे हैं अभी तो हमी पांच है और साथ हो गए ये वाली गिंती तो नहीं गिनी जाएगी उसमें अगली बार अगर ये वाली गिंती गिनी जाती हो तो हम तयार है आज ही ये गिंती गिनी आएगी उसमें तेह होगा और कोई सवाल देखे आप रिवियू में जाएंगे या क्या करेंगे जी जी देखे अंतो गत्वा जो सो नम्मर है जो सो नम्मर रिस्पॉंस सिस्टम जो बनाया था उत्तपरिय सरकार समाजवादी सरकार के समय पर वो इतने बड़े इंट्रसक्टर के साथ बनाये गया था जिसमें आने वाले समय में और सर्विसिस जुड़ जाएंगी जैसे कि उसमें फाइर का जुड़ना है हेल्थ एमर्जेंसी भी जुड़नी है तो पुलिस हेल्थ और फाइर तीनों एमर्जेंसी को एक जगे जुड़ ना था लेकिन जो महिलाओं के साथ लड़कियों के साथ जो अन्या या जो उत्पीरन होता है या जिस तरीके से छेड़ खानी होती है वो अलग तरह का क्राइम है अलग तरह की घटनाएं होती है इसलिए उसमें विसेज 1090 हेल्प लाइन ना कह करके हमने पावर लाइन बना गया था और उसकी मॉनिडरिंग उसमें नमनी सिकेरा कर रहे थे अब ये कुछ सम्मान भी दिया है मुख्यमंतिजी ने लगता है कई यह था तो नहीं सम्मान के बहाने आपस में दोनों में बात हो गई हो सम्मान दिया भी मुख्यूंती जी ने शायद निमनीज से के रहा को इसलिए दिया कि उन्होंने वन जिनों नहीं जिनों अच्छा काम किया है अब वो तो मैं उसमें थानी सम्मान वाले कारकम में तो पता नहीं मुख्यूंती जी ने क्या फैसल लिया होगा मैं तो यह कहना चाहता हूँ कि मुख्यमंती जी ने एक नई जानकारी दी हमें हम लोग उनसे बहुत कुछ सीखते हैं बरत रखें आप तो बूनिये के लड़ू खा सकते हैं हमें यह नहीं पता था पवन कुस्त रहनुमान जी कहां पेदा हुए हमें तो यह पता था जब मैं बैंगलोर से मैसूर जाता था तो मुझे लोग बता थी यह गाओ ध्यान से देख लो यह वही रामनगर है जो शोले में रामनगर बना है तो शोले के बारे में तो जानते थे वो फिल्म के बारे में गबर सिंग वाली फिल्म के बारे में लेकि पवन फुद हनुमान के बारे में हमने कभी नहीं सुना था कनाटक में तो कभी कभी जानकारी उनसे मिलती है हमें और जो तब्रेश में हालत कर दी है नरेंज जैसे गुजर की हत्या कर दी हो पुलिस ने उसकी उन्हें चिंता नहीं है कनाटक का कान में वस्ता बहतर जाया उसकी जादा चिंता है उन्हें और सब आकड़ों में एक समय था जब समाजवादी सरकार दूसरे प्रडिशम से आगे जा रही थी कैपिटल इन्वेस्टमेंट में हम आगे जा रहे थी हम रोड के इंफ्रसक्चर में आगे जा रहे थे बिजली के उत्पादन में हम आगे जा रहे थे डिस्टिबिशन लाइने में आगे जा रहे थे लैप्टॉप डिस्टिबिशन करने में हम आगे जा रहे थे अब बताईए सरकार कहा जा रही है और करनाड़ को सिखाने जा रह अरे किस के उनके पास परिवार है क्या कौन आरूप लगा रहा है हम पर कौन आरूप लगा रहा है हमें तो पता ही नहीं आरूप लगा रहा है कुछ मैं आपको कह दू मैं आपको कह दू सबसे ज़्यादे परिवार बात को बढ़ावा देने वाली भारती जन्ता पार्टी है है के नहीं है बताईए आप उनके बात भी तो परिवार है उनके बारे में नहीं कोगे आप और देश में सबसे जादा जातिवादी अगर कोई पार्टी है तो वो भी भारती जन्ता पार्टी है जातिवादी पार्टी भारती जन्ता पार्टी है इसलिए ये परिवार बाद वाला सवाल ही नहीं है सवाल अन्याय का है आप सवाल यह पूछे बीजेपी के लोगों से पाकिस्तान हम तो कभी नहीं गए पाकिस्तान से संबंद अच्छे हो और हम समाजवादी लोग हैं लोहिया जी नेता जी और हम लोग इस पक्ष में हैं कि आज़ पास जितने भी देश हैं हमारे उनसे संबंद बेतर हो किसी ने किसी रूप में महासंग बने आप पाकिस्तान से की दो बात करते हैं चीज जो बिल्कूर पड़ोस में उसके बारे में क्यों नहीं कुछ कहते हैं नेपाल से हमारे संबंद कभ होगी अच्छे याद रखी है आपको याद होगा उस समय के जब नेपाल में घटना हुई थी अर्थ को एक आया था सबसे ज़्यादा किसी ने मदद की थी तो उत्तव वदेश की सरकार ने मदद की थी कें सरकार भी पीछे रह गए थी उतनी नहीं मदद कर पाई थी यह चुनाव आ रहा है वैसी वसे सीगाई भी आ रही है आरेंट ली के यह परत्यासी हैं उनके बेटे हमारी पार्टी से बिधायक है उनके जो पिताजी जो नहीं है वो कभी समाज़ादी पार्टी से भी सांसद रहे हैं माता जी बहुजन समाज पार्टी से भी रही है तो देखो कितना अच्छा समीकर हमने बनाया है और मैं सभी दलों से कहूंगा कि हमारी मदद करें इसमें किसको हम आपके मादम से यहीं से कुछार करेंगी यह देखिए ऐसा है हर चीज का एक समय होता है हम आप से यह जानना चाहते हैं आपके मादम से कि पिछले चार साल से ज्यादा समय को ज़र गया केज सरकार का उत्तव प्रदिस में क्या इंवेश्मेंट उन्होंने कराया है अगर एक करोड का भी केज सरकार की तरफ से इंवेश्मेंट हुआ हो तो बता दें आप तुछ तो इंवेश्मेंट कराना चाहिए था और जो M.O.U. साइन हुए हैं उनकी तो शुरुआत में पोल खुल गए थी क्यों कई ऐसी कंपनी हैं जिनके पास कुछ बैलेंशीन में था ही नहीं लेकि M.O.U. बड़े-बड़े करोड के कर दिये थे उत्व डेस में जितना M.O.U. है और M.O.U. के हिसाब से बजट में पैसा क्या है आप इंसेंटिप्स क्या दे रहे हैं आपने जो समाजवारी सरकार में इंडिस्टिन पॉलिसी थी उससे क्या बहतर आपने इंसेंटिप्स दिये हैं जिससे आपके इंवेस्टमेंट आ रहा यह वही डिफैंस कॉरिडर डिफैंस कॉरिडर से बड़ा गुमरा करने के लिए कुछ है नहीं और और मैं इसलिए बात कहना चाहता हूं आप से उत्तर प्रदेश में मैंने एक पत्र रिखा था एक्सप्रेश वे बन जाने के बाद और मैंने पत्र रिखा के इन सरकार को कि मैं चाहता हूं कि एक केंटोनमेंट बन जाए एक्सप्रेश वे के किनारे दिल्ली सरकार के दर्ब से चिठी आई कि कोई केंटोनमेंट के लिए हमारे पर परस्ताब नहीं नहीं हम केंटोनमेंट बना सकते हैं सरकार बनते ही मैंने कुछ सड़क चोड़ी करने के लिए परस्ताब यहां से भीजे और व्यक्तित रूप से अधिकारियों से भी बात की जो आर्मी के होते हैं और समय समय पर जो कॉडिनेशन मीटिंग होती है उत्तबदे सरकार के और आर्मी के बीच में उसमें भी हमने उन बातों को रखा उधारन के लिए ये केंटोनमेंट वाली जो रोड जो एरपोर्ट जाती है हमने का ये सिक्सलें एटलें हम बनाना चाहते है ये सुल्तानपुर रोड वाली हम सिक्सलें एटलें बनाना चाहते है कुक्रेल वाला पुल हम किलियर करना चाहते है ये आपका पिपड़ा घाट मे जी के नाम से जो खेली भी बनी थी वो हम बनाना चाहते हैं लेकिन डिफेंस ने हमें पर्मिशन ही नहीं दी दो साल बहुजन समाज पारड़ी इंतिदार करती दी कुकराल के पुल्क पुरा ख़रने के लिए पांच साल हम पर्मिशन मांगते रहे पांच दो साथ और एक आठ साल हो गए बताओ कितना ही पर्मिशन मिल गई जब मामूली सी सड़क बनाने के लिए केवल एक शहर में नहीं डिफेंस पर्मिशन दे रहा हो और डिफेंस कोर्डर बना करके जनता को आप गम्रा करना चाहते हो पहले ये बताओ आपने बवीना के लिए क्या काम किया है बवीना से बड़ी डिफेंस की आमर्ट के लिए कोई जगह नहीं है दो तीन स्केट को लेकर के हैं क्या आपने किया आप लखनों में बता जिए डिफेंस का क्या काम किया मैंने फैक्ट्रिंग जो सबसे जादा कानपुर में होती है आपने वहां के लिए क्या क्या किया वहां पे आओं फैक्ट्रिय उसके लिए क्या क्या किया आपने मैंने रोड मांगे थी क्योंकि कई स्टे और सबसे बैतिरीन काम कम समय में 21 महीने में जो किया बताइए डिफेंस के लोगों ने दो बार वहाँ पर हवाई जाज उतार दिये के नहीं उतार दिये सिर्फ हवाई पर टीवी यूज हो गई इना जेवर एरपोर्ट बनना है और इने के डिफेंस कोरिटर बनना है हम और आप अखवार में सुनते रहेंगे आप बड़ा बड़ा लिखते रहें ना जनता समझे कि हाँ इसी से नौकी रोजगार आएंगे इसी से करने के लिए यह सब चला है समय बचा नहीं है इसलिए मैंने का हर चीज का समय होता है आज मई होगई मालीचे फुरसत होंगे रिजल्ट आएंगे करना टक के जून हो जाए अगला मैना खतम हो जाएगा यहां के चुनाव होते होते जून जुलाई और उसके पास तैरी कर कि अगले चिनाव की लोग सबाक ही अब किसी के पास समय नहीं है ना अमस्थमेंट करने वालों के समय होगा ना लाने वालों पर समय होगा हम सब लोग जंटा के बीच में हाथ जोड़े नमस्कारा चाह पहे होँगे इतने इतने सवाल कैसे ले लेंगे वज़ाओं आप वह तो इसलिए मुख्यूंती जी बापिस आ गया है कि हमने कह दिया नहीं पर्मनेंट मठ बना लो वहाँ पर और कोई मदन नहीं आनी तुफान से जान जाने वालों की कोई जान नहीं याद कीजे गुंदेखन में एक समय सूखा थी हमने पंदर लाग तक लोगों की किसानों की मदद की थी बताईए क्यों नहीं मदद करने किसानों की गरीबों की घर का नुकसान हो गया टीन शेजूर गई जान बढ़ चले गए कुछ पता नहीं उसे पूश के बताओं की जगे कौन सी अच्छी हम भी देखाएं इधर बहुत दिन से हम नहीं जा पाए हैं देखिए मैंने आप से पहले कहा कि कोई इंवेश्मेंट नहीं आने वाला है ये केवल चुनाओ आने वाला है समय होता है उसका किस सरकार ने कुछ प्याश शुरुआत की हो और फिर उत्तबरेश की सरकार क्या इंवेश्मेंट लाईगी अमेरिका से जो रास्ता मैं चाहता हूँ कि पॉलिसी क्या है आपके पास आपने बजट में कितना पैसा रखा है किसानों को करज माफ नहीं हुआ बिना इंसेंटिव के बिना जमीन को दिये कोई इंवेश्मेंट नहीं आने वाला है और फिर वो तो विभाग स्वास विभाग है क्या अ एक्सपायर होगी अपने कंधी पर लेकर की जा रहा है इन्हें एम्बूलेंस ठी करनी चीए कई अमेरिका में जा रहे हैं और फिर कहा था कि हम डॉक्टर्स बना देंगे ज्यादा मैं जानना चाहता हूँ कि मेडिकल कॉलेज अलग भी भाग है यह अलग भी भाग है तो य यह जो यह जो आप कह रहे हैं यह तो अच्छा किया बीजेपी वालों का काम समझ में नहीं आता हमें नकल का रोप लगा रहे थे सुनने में आया कि बिना परिच्छा के ज्यादे नमबर मिल लें इससे अच्छा और क्या हो सकता है अगर परिच्छा इना लिखनी पड़े नंबर अच्छे आजाए तो इससे च्छा और क्या हो सकता है यह नकल नहीं है यह नकल नहीं है बीजेपी ने एक नया फॉर्मूला निकाला आई यह नकल नहीं है आप परिश्या मत लिखिए आपको अच्छे नमर मिल जाएंगे हमें तो शामे अबद का पता है बिग्जे हमारा शामे अबद कुछे पीशे वाले फिर हम जा रहे हैं मैं आपको कहना चाहता हूं समाजवादी पार्टी और खासकर हमने पहले दिन ये कहा था कि ये फुलिस का काम करने का तरीका ठीक नहीं है और वहां अगर किसी ने बवाल कराया है तो उस्तव बदेश की फुलिस ने वहाँ पर बवाल कराया है अगर फुलिस चाहती तो इनिवर्स्टी में बवाल कभी नहीं हो सकता था पूरी जिम्हिदारी अगर पार्टी की और आपको कहना चाहता हूं उन चाहत नज़वानों ने हमारा भी कारिकम तीन तारीक का मांगा था तीन तारीक को हमें जाना ताँ लिकिन किनी कारिकमों की वजह से हमें ये miyu नी जा पाई ये पूरा सरकार ने माहौल बिगाडने का काम किया है सरकार चाहती तो ये माहौल इंविस्टी का नहीं बिगड़ता जो अन्याय हुआ है लड़कों को जिस तरीके से ये भी कि छास संग के लोग की पुलिस ने पिटाई की है कोई कल्पना कर सकता है बवाल किया दूसरों ने और पिटाई हो रही हमारे ये चास संग के नौजवानों की वैसे मैं आपको बता दूँ वीजेपी के लोग हमेशा जेब में क्लोरोफार्म और ओपियम साथ लेकर के चलते हैं वहाँ टीपू सुल्तान चल ले थे हमारे तमाम नेता चासं के गए हैं तमाम लोग पहुंचे हैं मिले भी हैं उनके जो यूनियन के लोग कुछ मिले हैं बड़ी संख्या में मिले हैं यह बढ़ा है जो जो आपने कहा है बढ़ा है और यह कुधारण है यह नरेंद जो भाई की फोटो लिए बैठा है बिचारा नाम को भी नहीं दे पाएंगे उनके वारे में लोग एक्सपोज होगे वो जान गए लोग लोग इंतजार करने हैं चुनाव का लोग इंतजार करने हैं चुनाव का क्यों कि यह हम जो मदद करेंगे वो करेंगे वो अलग बात है हमारे कागिताऊं ने मदद किया है किसीन एक ऐस घार रुपए दी है किसीन तों surprise 11,000 कि मदद की हम यह जानना चाहते हैं बीजेपी के लोगों से जो बीजेपी के लोग भेदवाब करते था अब क्यों नहीं मदद कर रहे हमारी मांग एक बचा सब्सक्राइब करें उस कर आपनी मदद करेंगे पूरी मदद करिए प्रैस के लोगों नहीं हमारी जानकारी में नहीं हमारी जानकारी में नहीं है